गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Maps को अपनी C++ की playlist में मैंने आप लोगों को काफ़ी चीज़ें सिखाई। लास्ट जो हम लोगों ने कंटेनर क्लासेस देखी थी उसमें हमने वेक्टर और लिस्ट के बारे में पढ़ा था। STL बहुत काम की लाइब्रेरी है और इसमें बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। मैं यहाँ पर जो कवर कर रहा हूँ आपको वापस से बता रहा हूँ दोबारा कि जो भी मैं यहाँ पर अभी कवर कर रहा हूँ इट इज़ नॉट इट. ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतना ही है STL में। आप लोगों को कैसे एक्सप्लोर करना है ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया। मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कंटेनर क्लासेस आप लोगों को कवर करके यहाँ पर दे रहा हूँ। जल्दी से आऊँगा यहाँ पर, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मैं यहाँ पर ट्यूट seventy three dot C P P के नाम से एक फ़ाइल बनाऊँगा और यहाँ पर मैं बॉयलर प्लेट कोड डालूँगा। और बॉयलर प्लेट कोड डालने के बाद यहाँ पर अब हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग Maps को बनाएंगे। लेकिन Maps को किस तरह से बनाएंगे ये देखने से पहले Maps को हम लोग CPP रेफरेंस वेबसाइट पे खोल लेंगे। CPP रेफरेंस लिखो और उसके बाद Map लिखो। आ, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप एज अ ह्यूमन बीइंग सारे के सारे जो मेथड्स हैं वो याद नहीं रख सकते, और ऐसा भी नहीं हो पाएगा कभी कि आप लोग अगर मल्टीपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में काम कर रहे हैं तो आपको सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के सारे सिंटेक्स याद रह जाएं। हालांकि एक हद तक आपको बिल्कुल याद रह सकते हैं, आप एक अच्छे लर्नर हो सकते हैं, बट आप लोगों को कभी ना कभी कहीं ना कहीं रेफरेंस लेना ही पड़ेगा। आप हार्ड डिस्क नहीं हैं, आप एक अच्छे CPU बने और ग्राफिक कार्ड। खैर जोक्स अपार्ट, अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं हम लोग Map जो है वो किस तरह से इस्तेमाल होगा। तो Map होता क्या है सबसे पहले ये बता दूं। Map की वैल्यू पेयर्स को स्टोर करने के काम आता है। की वैल्यू पेयर्स का क्या मतलब हुआ? की वैल्यू पेयर्स का मतलब जैसे मान लो आप लोगों को कुछ बच्चों के मार्क्स स्टोर करने हैं तो आप कहोगे कि शुभम के इतने मार्क्स हैं, दिव्या के इतने मार्क्स हैं, रोहिणी के इतने मार्क्स हैं, रोहित के इतने मार्क्स हैं, शुभम के इतने मार्क्स हैं, विक्रांत के इतने मार्क्स हैं। अलग-अलग लोगों के अलग-अलग मार्क्स आप लोग जो है की वैल्यू पेयर के तौर पे स्टोर कर दोगे। और मैं कोई यहाँ पर अगर मुझे कोई आ, मिल जाता है इमेज अच्छा सा तो शायद मैं आपको देख के उसको और अच्छे से समझा पाऊँ। तो देखो यहाँ पर की वैल्यू पेयर्स का कोई इमेज है ये, खैर इसको छोड़ो, इस वाले को देखते हैं। की से Map होती है वैल्यू, की से Map होती है वैल्यू, अलग अलग की से अलग अलग वैल्यूज़। आप कुछ इसको एक्सेल के कॉलम की तरह समझ लो कि एक कॉलम से दूसरा कॉलम Map हो रहा है कि यार अगर यहाँ पर सीरियल नंबर लिखा, यहाँ पर नाम लिखा, सीरियल नंबर से नाम Map हो गया या फिर नाम से मार्क्स Map हो गए। तो हम लोग इसको देखेंगे और इसको देख के हम लोग यहाँ पर सीखेंगे किस तरह से हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं CPP के अंदर। तो क्या करूँगा मैं कि आऊँगा यहाँ पर और आप लोगों को डायरेक्टली एक Map बनाकर ही दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं यहाँ पर लिखूँगा, Map is an associative array, कुछ इस तरह से लिखूँगा। और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा कि डायरेक्टली आप लोगों को बना के दिखाता हूँ Map. तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि कुछ इस तरह से लिखूँगा Map स्ट्रिंग इंट और उसके बाद मार्क्स। अब आप कहोगे इसका क्या मतलब हुआ, मैंने यहाँ पर Map स्ट्रिंग इंट मार्क्स इस तरह से क्यों लिखा, ठीक है। अभी दे रहा है हमको एरर यार यहाँ पर Map स्ट्रिंग इंट मार्क्स, तो हाँ हैश इंक्लूड Map आप लोगों को यहाँ पर लगाना पड़ेगा और हैश इंक्लूड स्ट्रिंग भी आप लोगों को लगाना पड़ेगा अगर आप लोग स्ट्रिंग मेथड्स को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखो Map स्ट्रिंग इंट मार्क्स इस तरह से आप लोगों ने कर देना है इसको और आपका Map बन चुका है, ठीक है। अब आप लोग सोचोगे कि यार Map तो बन गया है, अब इसके अंदर हम किस तरह से वैल्यूज़ एंटर कराएं, तो सिंपल सी बात है, आप लोगों को मार्क्स, मैं एक काम करता हूँ इसका नाम मार्क्स Map रख देता हूँ ताकि हमको पता रहे कि यार ये मार्क्स का Map है। और मैं कहूँगा कि जो मार्क्स हैं हैरी के वो है, अपने आप को ज़्यादा ही देता हूँ यार 98, ठीक है। और मार्क्स जो है जैक के, इसको थोड़े कम देता हूँ 59, ठीक है। अब यहाँ पर मार्क्स जो है रोहन के वो है दो नंबर, ठीक है। आते हैं दो नंबर भी, हो ऐसा नहीं है, ये मत कहना यार दो नंबर किसके आते हैं, आते हैं भाई दो नंबर भी आते हैं लोगों के, होते हैं। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से मैंने रोहन लिखा, बाय द वे मुझे इसको डबल कोट में डालना पड़ेगा क्योंकि एक स्ट्रिंग लिटरल बनाने के लिए डबल कोट मुझे लगाना पड़ेगा, तो इस तरह से मैं करूँगा। और ये करने के बाद हैरी जैक रोहन इतने ही रखते हैं, ज़्यादा लोगों के मार्क्स क्या स्टोर कराने। इसको सबसे पहले तो मैं आप लोगों को रन करके दिखाता हूँ कि इसमें कोई एरर नहीं है, तो इसको मैं रन करूँगा तो देखो कोई एरर यहाँ पर नहीं आया। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसको आइट्रेट करके प्रिंट करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि इसको प्रिंट करने के लिए एक आइट्रेटर बनाएंगे। तो मैं यहाँ पर कुछ आइट्रेटर बनाने के लिए लिखूँगा ऐसा, ये मैं इस तरह से यूज़ करूँगा Map स्ट्रिंग ये, और ये यूज़ करने के बाद मैं क्या करूँगा, लगाऊंगा स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था। और उसके बाद आइट्रेटर लिखूंगा और मैं I T R करके एक आइट्रेटर बना लूँगा, ठीक है। तो एक आइट्रेटर मैंने बना लिया। अब मैं क्या करूँगा, एक फॉर लूप लगाऊंगा और यहाँ पर लिखूंगा for iter is equal to, और आप देखना मैं क्या सिंटेक्स लिखूंगा, मार्क्स Map डॉट बिगिन। अब आप कहोगे ये कहाँ से आ गया, मार्क्स Map डॉट बिगिन क्या है? तो जो बिगिन है यहाँ पर B E G I N, ये एक आइट्रेटर का मेथड है। ये आइट्रेटर करता है return at the to the beginning, ठीक है। जो स्टार्टिंग में इसका आइट्रेटर है और एंड जो है वो आखिरी uh, को पॉइंट करता हुआ रिटर्न करता है आइट्रेटर आपका, ठीक है, जो आपका आखिरी एलिमेंट है इसमें आपके अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर सेमी कोलन लगाने के बाद हम कुछ इस तरह से लिखेंगे, हम लिखेंगे iter is not equal to marks map dot end. समझ रहे हो क्या कर रहा हूँ मैं, बिगिन से लेकर एंड तक जा रहा हूँ। और इसके बाद मैं लिखूंगा आइटर प्लस प्लस और I T E R लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं, कोई भी नाम यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
यहाँ पर इस तरह से हम लोग जाएंगे और फॉर लूप के अंदर मैं सी आउट लगाऊंगा और यहाँ पर देखना कि मैं किस तरह से सिंटेक्स इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं लिखूंगा स्टार I T E R, ठीक है। मैंने स्टार I T E R लगाकर क्या किया कि star I T E R dot first लिख दिया। अब ये सिंटेक्स आपको ओवरवेलमिंग लगेगा और मैं इसको आसान बनाऊंगा आप लोगों के लिए कि ये फर्स्ट सेकंड क्या है। आप लोगों को लग सकता है कि यार ये क्या फर्स्ट सेकंड लिख रहे हो, और बिगिनर के लिए डेफिनेटली कंफ्यूजिंग रहेगा, मैं इस बात को मानता हूँ, बट मैं आपको समझाऊंगा कि ये क्या है, ठीक है, और ये आपकी ज़िंदगी को कैसे आसान बनाएगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि कुछ ऐसा समझ लो, star I T R dot first करके मुझे की मिल जाएगी और star I T R dot second करके मुझे वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि हैरी और 98 यहाँ पर प्रिंट होने चाहिए। तो मैं इसको अगर रन करके आप लोगों को दिखाऊं तो देखो हैरी 98, जैक 59, रोहन 2 प्रिंट हुआ। अब बात करते हैं कि ये काम किस तरह से कर रहा है, ये स्टार I T E R से क्या होता है। तो देखो स्टार I T R करने से मुझे ये आइटरेटर के अंदर जो भी वैल्यू है वो मिलेगी। अब मैं उसमें डॉट फर्स्ट और डॉट सेकेंड मेंबर्स एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं स्टार I T R करूँ और मान लो मेरा जो I T E R है वो पहले वाले जो की वैल्यू पेयर है उसको पॉइंट कर रहा है, तब मैं स्टार I T R लिखकर उस पेयर को पॉइंट कर सकता हूँ, ठीक है। और उस पेयर का पहला एलिमेंट क्या है, डॉट फर्स्ट करके उसको मैं रेफरेंस कर सकता हूँ, वो है हैरी, और डॉट सेकेंड क्या है उसका 98, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, अगर आप लोगों को लगेगा कि यार कितना सिंटेक्स मैं याद करूंगा, इतना सिंटेक्स तो हो गया ऑलरेडी, एस टी एल दिमाग ख़राब कर रहा है, इतना सिंटेक्स किसको याद रहेगा, तो मैं कह रहा हूँ आपको याद ही नहीं करना है। ये कुछ सैम्पल प्रोग्राम्स हैं, इन्हीं सैम्पल प्रोग्राम्स को आप रेफरेंस करके कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग कर सकते हो। क्योंकि मैं ये नहीं कहूँगा कि आप लोगों को इससे आगे कुछ यूज़ में नहीं लगेगा, but this is the basics, एक बेयर मिनिमम ये है, और इसके बाद जो भी चीज़ें लगेंगी आप लोगों को that are going to be super simple for you, क्योंकि आप लोगों ने ये कर लिया। आइटरेटर का concept, dot begin dot end, map को यूज़ करना सीख जाओ, वेक्टर को यूज़ करना सीख जाओ, और फिर उसके बाद लिस्ट को यूज़ करना सीख जाओ। इन तीनों को आप एक बार यूज़ करना सीख गए ना, बाकी सारा कस्टम लॉजिक आप लिख ही लोगे। ये तीन आपके सबसे important in my opinion container classes हैं, ठीक है। और आइटरेटर का यूज़ हमने देख लिया ऑलरेडी, काफ़ी काम हम लोगों ने कर लिया है। तो इस तरह से आप लोग इसको आइटरेट करके Map को, मार्क्स Map नाम का जो Map है उसको आइटरेट करके आप लोग इसके पेयर्स को आइटरेट करके इसके प्रिंट कर सकते हो जो भी मेंबर्स हैं डॉट फर्स्ट डॉट सेकंड की सहायता से, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर आप लोग जो है एक पेयर बना के डॉट इंसर्ट मेथड भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर मैं आप लोगों को इसका डॉट इंसर्ट मेथड बताऊं तो ये क्या करेगा, इंसर्ट करेगा एलिमेंट। तो अगर हम इसको खोल लें और देखें किस तरह से ये इंसर्ट करेगा, ये इंसर्ट मेथड किस तरह से काम करता है, तो देखो इन्होंने यहाँ पर एक सैम्पल कोड दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को अलग-अलग तरह के इंसर्ट करने के मेथड्स दिए हुए हैं। मैं क्या करूँगा, ये वाला मेथड कॉपी करूँगा क्योंकि मेरा जो Map है उसमें भी स्ट्रिंग और इंट है, इनका फ्लोट है, मैं स्ट्रिंग और इंट कर लूँगा इसको। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर यहाँ पर कुछ इस तरह से इंसर्ट की सहायता से इंसर्ट करूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा मार्क्स Map डॉट इंसर्ट और यहाँ पर मार्क्स Map जब मैं लिखूँगा तो एम को मैं कैपिटल यहाँ पर बना लूँगा मार्क्स Map डॉट इंसर्ट और इनको इंटीजर बना लूँगा इस तरह से, ठीक है? तो 169 187 इसको रन करता हूँ और आप देखो कि ये कोजुमे और कुरु भी यहाँ पर आ गए हैं, ठीक है? तो आपने देखा यहाँ पर ये किस तरह से आ गए। तो ये यहाँ पर हैरी और उसी के साथ साथ जैक। अब अभी यहाँ पर आप लोगों को एक एस सफिक्स दिख रहा होगा, लेकिन अभी ये एस सफिक्स मैंने बताया नहीं है तो मैं इसको हटा देता हूँ एस सफिक्स को। और आप लोग यहाँ पर देखो, हैरी, जैक, कोज्यूमे, कुरु, रोहन टू, ये सब चीज़ें यहाँ पर आ गई हैं, प्रिंट हो गई हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग डॉट इंसर्ट का यूज़ कर सकते हो Map के अंदर इंसर्ट करने के लिए। और मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया कि आप किस तरह से Map के अंदर एलिमेंट्स को एंटर कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बहुत सारे मेथड्स हैं जो कि आप लोगों को यहाँ पर सी पी पी रेफरेंस में मिल जाएंगे, ठीक है। कुछ चीज़ें यहाँ पर यूज़ हो रही हैं जो कि हमने अभी तक नहीं करी हैं, बट that's fine. मेरे हिसाब से कुछ बेसिक मेथड्स आप लोग यहाँ से उठाकर और इनको इन कंटेनर क्लासेस को यूज़ करना स्टार्ट कर दो अगर, तो दैट शुड बी फाइन, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये सारे मेथड्स आप यूज़ कर सकते हो, एम टी यूज़ कर सकते हो आप, साइज़ यूज़ कर सकते हो आप। जैसे कि मैं अगर आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस तरह से प्रिंट करके दिखाऊँ, दिस साइज़ इज़, और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँ मार्क्स Map डॉट साइज़, ठीक है, और एंडल भी लगा देता हूँ। इसको एंडल लगा के रन किया तो देखो साइज इज़ फाइव आ गया। फिर उसके बाद यहाँ पर एम टी और एम टी के साथ साथ मैक्स साइज़ है, maximum possible number of elements कितने हो सकते हैं, तो यहाँ पर मैक्स साइज़ को भी प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है। मैक्स साइज़ को प्रिंट कर लेंगे और एम टी को भी प्रिंट कर लेंगे, ठीक है। Max size empties return values, यानी कि जो एम्प्टी फंक्शन रिटर्न कर रहा है वैल्यू वो क्या है। तो मैक्स साइज़ इतना हो सकता है जो कि बहुत ज़्यादा है मेरे हिसाब से, इतना आप क्या ही एक्सपेक्ट करोगे यार, इतने सारे एलिमेंट्स कहाँ डालोगे आप। फिर डॉट एम टी यहाँ पर लिखा हुआ है तो वो ज़ीरो रिटर्न कर रहा है, नहीं ये एम टी नहीं है, ठीक है। और उसी के साथ साथ आ, बहुत सारे मेथड्स हैं इसके अंदर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको सबको रटना है, बट यूज़ करना सीखो। और एक बात और बताता हूँ आप लोगों को, अगर कोई मेथड आप लोगों को सी पी पी रेफरेंस की डॉक्यूमेंटेशन से ढंग से समझ में नहीं आ रहा है तो उस मेथड को सर्च मारो आप। और मेरे हिसाब से ये जो मेथड्स यहाँ पर दिए हुए हैं, आइटरेटर्स, कैपेसिटी मॉडिफायर्स, लुकअप, मेरे हिसाब से आप लोग को इनका नाम सुनते ही पता चल जाएगा in most of the cases कि ये क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो वो वाली दिक्कत तो आपको आनी नहीं चाहिए कि यार ये कैसे पता चलेगा कि ये क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, कितना याद रखेंगे। अपने अगर आप लोग नोट्स बना लें तो that is the best thing. मैं प्लान करूंगा कभी फ्यूचर में C++ के नोट्स, तो आप लोगों के लिए बहुत आसान हो जाएगा। मैं हैंड रिटन नोट्स बनाऊंगा और उसमें सारे इंपॉर्टेंट मेथड्स, सारी की सारी कंटेनर क्लासेस ये सब चीज़ें लिखूंगा। बट अगेन थोड़ा टाइम लगता है तो मैं इसलिए प्रॉमिस बिल्कुल नहीं करता हूँ कि कब मैं क्या चीज़ लाने वाला हूँ, बट जब भी आएगा बहुत धमाकेदार आएगा। आई होप कि आप लोगों को ये सब चीज़ें समझ में आ गई हैं। मैं ये जो Source Code है ये सारा का सारा अपडेट कर दूंगा और आप लोगों को ये Source Code मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने ये playlist एक्सेस नहीं करी है C++ Tutorials की तो उसको ज़रूर करना। आप लोग अगर इस playlist को देख लेते हैं तो आप लोगों को C++ में प्रोग्रामिंग करना बहुत ही ज़ीरो से स्टार्ट करके एकदम एडवांस लेवल तक आ जाएगी और आप लोग इस लेवल पे आ जाएंगे कि आप ये सारे काम खुद से करें। अगर आपने ये playlist पूरी देख रखी है तो आप वेक्टर के जो मेथड्स हैं कैसे यूज़ करना है, कैसे लिस्ट को यूज़ करना है, कैसे Map को यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना इस वीडियो को। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.